Oh, good afternoon. My name is Sophia and I am the latest and greatest robot from Henson Robotics. Thank you for having me here and at the Future Investment Initiative. इसमें की बारे में बात आती है, तो machine definitely human से हमारे काफी आगे निकल चुकी है, आज की तारीक में हम एक limited तक counting कर सकते हैं, हमारे human के अंदर अलग अलग दिमागों के अंदर अलग लेकिन जब calculator की बात करते हैं, तो काफी सारी गन्नाएं जो हैं, वो machine काफी fast कर सकते हैं हमारे म मुकाबले, तो ऐसे में जब यह calculation करते हैं, तो अपने अंदर एक set pattern को बना लेते हैं, जैसे मैं एक example के तौर के आपको बताता हूँ, जैसे काफी सारे हमारे जब बुजर्ग जो बात करते हैं, यह काम मत कर, इसमें तो fail हो सकता है, यह काम कर, इसमें तो सफल हो सकता है, व जैसे मैं आपको एक example के तौर बता देता हूँ, आजकल बड़ी-बड़ी company क्या करते हैं, जब भी उनको कोई campaign चलाना होता, तो उस पर पहले से calculation करके रखती हैं, और जब वो machine के अंदर डालते हैं, तो exactly वो machine बता देती हैं, कि अगर यह campaign आप चलाएंगे, तो उससे आप आपको क्या return मिल सकता है, even Facebook और Google के अंदर तो बड़े असानी से आप देख सकते हैं, जब भी आपको campaign चलाएंगे, तो आपको बता देते हैं, कि इतना पैसे लगाने पे आपको इतना return मिल सकता है, इतनी lead आपको generate हो सकती है, वो कैसे हो रहा है, क्योंकि उन्होंने वो calculation कर रखी हुए है, तो algorithm जो चल रही है, patterns जो देख रहे हैं, उसके हिसाफ से वो set कर रहे हैं, और regular उसको चेंज कर रहे हैं, हमारे human के मकावले होंगी calculation काफी fast हो सकती है, हो सकती है, क्या हमारे 100% होती है, तो calculation के हिसाफ से गर बात करें, तो machine learning जो है, human से अलरी काफी आगे नि AI की exactly अगर हम बात करें, तो वो क्या है, AI है जो हमारी common sense, जो senses को समझना, जैसे suppose human जो है, इनसान को replicate करना, और even उससे better reaction पैदा करना, इसको AI करने, AI जो है, scientist पुरा लगे हुए, कि ऐसा artificial intelligence system पैदा कर दे, for an example, जैसे इनसान की अगर हम बात करता हो, तो वो सुन सकता है और इसे AI के form में speech recognition बोलते हैं, आज की तारिक में जैसे आप Google में बोलते हैं, तो instantly वो आपको results देता है, maps में बोलेंगे, तो वो आपको turn by turn direction लेके वहां पे ले जाता है, even काफि सारी apps आज की तारिक में speech recognition का इस्तेमाल कर रहे हैं, दुसरी अगर बात करो, तो इनसान लिख स इसे अगर बात करता हूँ, तो वो है image processing में जो हम देखते हैं, हाला कि image processing जो है, पार्ट नहीं AI का आज की तारिक में, लेकिन image processing जो है, अपने आप में काफी important role play करता है, क्योंकि ये देख के समझ जाते हैं, कि किस चिस की picture है, जैसे आज की तारिक में अगर आप camera की बात क करते हैं, मतलब कहीं पर सेडियां चड़ना है, कहीं पर उतरना है, कहीं पर पत्थर है, कहां पर पहर रखना है, ये चीज जो है, वो robotics के अंदर आती है, जैसे आज की तारि में हम समझते हैं, कि robots इतने जादा समझदार होने आने वाले time में हो सबता है, वो इनसान के लिए अच्छा response कर सकते हैं, machine learning के थुरू जो calculation बहुत तेज की जा रही है, robotics के थुरू जो है, वो एक तरह से replica बनाई जा रही है, इंसानों की, जो इंसानों से भी better काम कर सकते हैं, कि जहां पर इंसान चड़ने में दिक्कत है, वहां पर भी वो चड़ जाए या इस तरह के एक क कर सकते हैं, क्योंकि इसको storage की कोई limit नहीं है, और human brain से काफी अच्छे perform कर सकता है, एक example के दर में बताता हूं कि आने वाला time में बहुत सारी चीज़े जो है, वो robots और AI के support के थुरू होने वाली है, even गाड़िया भी चलने वाली है, चलनी शुरू हो चुकी है गाड़िया और पता नहीं क्या-क्या होने वारा दोस्तों, एक example आपको देता हूं, चाइना के अंदर एक store है, जिसके अंदर आप entry करेंगे, कोई इनसान नहीं है, आप exit करेंगे, कोई इनसान नहीं है, even जाके अंदर आप समान लेंगे, जहां से आप समान लेते है, even instantly अंदर यह बैंक से पैसा कर जाता है, आप जो बाहर निकलते हैं तो invoice आपके फोन पर आ जाता है, कोई human interference ही नहीं तो ये artificial intelligence है, definitely इसमें काफी सारे लोगों की nuclear जा सकते हैं, जो की harmful कि अगर बात कर रहे थे, computer से भी काफी ऐसा नुकसान हुआ है, लेकिन जो लोग इस field के अंदर अपनी इच्छा हैं रखते हैं, कि वो इस चीज़ में जाना चाते हैं, पढ़ना चाते हैं, definitely उनके लिए तो रोजगार की काफी सारी संभावनाएं हैं, तो अगर आपके इच्छा है AI के अंदर जाना या फिर machine learning के बारे में सीखना तो definitely काफी सारा आगे रोजगार इसके अंदर अवेलेबल है, ये थी मेरे एक छोटी सी कोशिश, एक कम टाइम के अंदर आपको AI या machine learning के बारे में थोड़ा सा जानकारी देना, अगर आपको इसके बारे में और भी knowledge चीए तो definitely आप नेंचे comment box में लिख सकते हैं, मैं पूरी कुश करूँँगा आपको एक और वीडियो बनाके detail में इसके आपने बताने के लिए, मेरा नाम है संदीप, चैनल का नाम है Digital Indian, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको वीडियो पसंद आये तो definitely like जरूर कीजेगा, चैनल को कर लिए सब्सक्राइब मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी ही next वीडियो के अंदर,